जय श्री राधे मित्रों, हर हर महादेव, जय मां chanderbadni। तो मित्रों, chanderbadni bhakti ras channel में पुनः आपका हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन है। मां भगवती आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करें, यही मां भगवती के चरणों में हमारी करबद्ध प्रार्थना। तो मित्रों, chanderbadni bhakti ras channel के माध्यम से आपको साप्ताहिक राशिफल, मासिक राशिफल, वार्षिक राशिफल और ग्रहों संबंधित जानकारियां समय समय अनुसार आपको अवगत कराई जाती हैं। तो इसी कड़ी में आजकल हम बात कर रहे हैं मेष राशि से लेके मीन राशि के जातकों को कौन-कौन से रत्न धारण करने चाहिए और किस रत्न धारण करने से आपके जीवन में सफलता आएगी, तो उसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। तो इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे kark rashi के जातकों की। तो मेष, वृष और मिथुन राशि के जातकों को कौन सा रत्न धारण करना चाहिए वह हम पहले के वीडियो में आपसे बता चुके हैं। अब आज हम बताएंगे kark rashi के जातकों के बारे में। तो जो भी जातक हमारे साथ आज पहली बार जुड़ रहे हैं, कृपया वह हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि आगे आने वाली वीडियो समय समय अनुसार आप तक पहुंच सके। और वीडियो में kark rashi के जो जातक हैं वह वीडियो में अंतिम तक अवश्य बने रहें। तो वीडियो में अंतिम तक बने रहेंगे तो हम आपको उस रत्न के बारे में, रत्न को धारण कैसे करना है उसके बारे में आपको जानकारी उपलब्ध कराएंगे। तो बात करते हैं kark rashi के जातकों को कौन सा रत्न धारण करना चाहिए जिससे कि उन kark rashi के जातकों का जो है जीवन में शुभ ही शुभ हो। तो kark rashi के जितने भी जातक हैं उनके बारे में अब हम चर्चा करते हैं। तो रत्न शास्त्र में ग्रहों और राशियों से संबंधित रत्न धारण करने, रत्न धारण जातक को करने चाहिए जिससे जीवन में सकारात्मकता आती है। kark rashi पर चंद्रदेव का आधिपत्य है। kark rashi का स्वामी जो है वह चंद्रदेव को माना गया है। तो ऐसे में kark rashi के जातकों को जो है चंद्रमा संबंधित रत्न धारण करना चाहिए। अब चंद्रमा संबंधित रत्न कौन सा है? तो चंद्रमा संबंधित रत्न है मोती। तो मोती धारण करने से kark rashi के जातकों के जीवन में शुभता आती है। हालांकि किसी विद्वान या ज्योतिष से की सलाह से ही मोती रत्न धारण करना चाहिए। और मान्यता है कि kark rashi के जातकों के लिए मोती धारण करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। अब हम आपको बताते हैं कि मोती धारण करने से आपको क्या लाभ होगा। तो कैसे धारण करें पहले मोती, पहले इस पे चर्चा करते हैं कि मोती रत्न कैसे आपको धारण करना है, फिर उसके बाद में हम लाभ के बारे में चर्चा करेंगे। तो ज्योतिष शास्त्र के अनुसार किसी महीने के शुक्ल पक्ष के सोमवार या पूर्णिमा के दिन मोती, मोती जो रत्न है वह धारण करना चाहिए।
मोती रत्न को आप चांदी की अंगूठी में भी जड़वा कर धारण कर सकते हैं और ज्योतिषाचार्यों के अनुसार इस रत्न को धारण करने वाले दिन सबसे पहले अंगूठी को गंगा जल में शुद्ध कर लें, गंगा जल से धो लें। इसके बाद भगवान शंकर को, शिव, शिव भगवान को वह अंगूठी समर्पित करें। फिर अपने हाथ की कनिष्ठ का उंगली में वह रत्न वह मोती धारण करना चाहिए। अब मोती रत्न धारण करने से कौन-कौन से लाभ होते हैं उस पर भी थोड़ा सा हम चर्चा कर लेते हैं। तो मोती रत्न धारण करने से ज्योतिष शास्त्र के अनुसार kark rashi वालों को जो है वह अधिक गुस्सा आता है, तो इसलिए उन्हें मोती रत्न धारण करने की सलाह दी जाती है। अब मान्यता ऐसा, मान्यता ऐसी है कि ऐसा करने से kark rashi वालों का गुस्सा जो है मोती रत्न धारण करने से शांत हो जाता है। और मोती रत्न जो है कमजोर आर्थिक स्थिति को बहुत बेहतर बना देता है और इस रत्न को धारण करने से कार्यों में जो है सफलता की प्राप्ति होती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जिन लोगों की को हर बात पे चिंता या मानसिक तनाव रहता है, ऐसे जातकों को मोती रत्न धारण करना चाहिए, जिससे उनके जीवन में उन्हें लाभ की प्राप्ति हो और तनाव उनका दूर हो, गुस्सा उनका दूर हो। तो जिस भी जातकों को तनाव है, गुस्सा आता है अत्यधिक, तो वह मोती रत्न धारण अवश्य करें और kark rashi के जो जातक हैं उन्हें मोती रत्न धारण अवश्य करना चाहिए। तो आज का वीडियो आपको हमारा कैसा लगा कमेंट के माध्यम से हमें जरूर अवगत कराएं और राशि रत्नों के लिए भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। शुद्ध और विशुद्ध राशि रत्न हम आपको उपलब्ध करा के देंगे, तो आप राशि रत्नों के लिए भी हमसे संपर्क कर सकते हैं। और आज का वीडियो के बारे में आप कमेंट करके अवश्य बताएं, अपने इष्ट मित्रों के साथ वीडियो शेयर जरूर करें। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप लाइक भी हमारे वीडियो को जरूर करें। तो पुनः आगे के वीडियो में आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए जय माता दी, जय श्री राधे।